भारती जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और विधान सभा में नेता प्रतिपक्ष गुलाचन कटारेया ने कहा है कि प्रदेश में कानून व्यवस्था पूरी तरह चर मारा गई है प्रदेश में बढ़ रही आपरादे घटनाओं पर प्तक्रिया देते हुए उन्होंने राज सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि प्रदेश में जंगल राज स्थापित हो गया है राजस्तान का मुक्यमंति स्वेंग्रामंति और राजस्तान में जिस प्रकार का अपराद की बड़ोत्री को केकर लोग इसको जंगल राज की शेणी में लेते हैं अब मैं मुक्यमंति दी पूचना चाहता हूँ कि जंगल श्रणी से भी और कोई गटिया सब देख्या जिसका प्रियोग राजिस्तान की जनता करेगा। पिछले लगातार सादू की हत्या हो रही है के बाद एक सांग्रिया में पिर एक सादू की हत्या हुई है जिसके बारे में अभी तक खुलासा नहीं उपाया। बरतपूर में भी हत्या हुई उसका पता नहीं है जारोर में भी कोई सादू की हत्या के बारे में उसका भी कोई अभीश्पस्टी करण सरकार करने पाई जमारामगण में आज एक महिला को जलाया जिसके करण से उसकी मौत हुई उसकी करता है आज राजस्थान की जनता चाहती है कि इस प्रकार की कानून व्योस्ता की धज्जियां जब उड़ रही है तब राजस्थान का मुख्य मंत्री मौन क्यों है मुख खोल करके बोले वो दूसरों से तो पूछते हैं प्रदान मंत्री बोलो ये को रोपे ले आप तो बोल दो अपने प्रदेश के वारे में जो हम रोज पढ़ रहे हैं ऐसा लग रहा है कि जंगल राज से भी घटिया राज को हो चकता है तो वो राजस्थान का है करपा कर करके अपने मुख खोलो और राजस्थान को सभालो